The radii of the ends of the frustum of a right circular cone are 5 meters and 8 meters and its lateral height is 5 meter. Find the lateral surface area and the volume of the frustum. देखिए आपके पास radii of ends of the frustum of right circular cone की कितनी है, ये मान लीजिए कि एक frustum बना, ठीक है, इस तरह से। तो इसमें मुझे दिया है कि इसके ये रेडियस है फाइव और बड़े वाले की है एट। अब आपको बताना है कि ये हाइट कितनी है इसकी, लेटरल हाइट फाइव है तो ये फाइव है लेटरल हाइट। तो आपको लेटरल सरफेस एरिया बताना है कितना होगा। देखो pi into R plus small R into L, ये होता है लेटरल सरफेस एरिया frustum का। पाई का value twenty two upon seven, लेकिन इन्होंने थ्री पॉइंट वन फोर बोला है तो वही लेंगे, three point one four two. R plus R कितना हो गया, एट प्लस फाइव हो गया थर्टीन, इंटू एल हो गया फाइव। इनको मल्टीप्लाई करिए तो यहाँ पे अपने पास मल्टीप्लाई करने पे two zero four point two three centimetre square आ गया। अब इन्होंने बोला है कि वॉल्यूम भी बताना है, तो देखिए frustum का वॉल्यूम क्या होगा। वॉल्यूम के लिए अपने को पहले तो यहाँ हाइट भी तो चाहिए, हाइट चाहिएगी अपने को यहाँ पे, मतलब ये हाइट कैसे निकालेंगे अपन, ये वाली, इस हाइट का फॉर्मूला होता है, देखिए इस वॉल्यूम को मिटाइए एक बार, यहाँ हाइट लिखी है तो एच इक्वल टू होगा root under L square minus R minus R whole square. ये कैसे बना है, देखिए ये फाइव है और एट है, अगर मैं यहाँ पे एक लाइन बनाऊँ, ये सीधी लाइन, तो ये सीधी लाइन इसकी हाइट के बराबरी तो होगी, और ये डिस्टेंस कितनी होगी, एट माइनस फाइव होगी, तो एट माइनस फाइव और यहाँ फाइव इसका स्क्वायर था, यहाँ से एच निकल गया अपने पास, तो एच इक्वल टू, तो यहाँ एल है अपने पास फाइव, यहाँ five square minus R minus R three है, थ्री स्क्वायर, तो एच का वैल्यू कितना आ गया यहाँ, फोर सेंटीमीटर सीधा ही आ गया अपने पास, ठीक है। अब देखिए frustum का जो वॉल्यूम होता है ना, उसका फॉर्मूला होता है one upon three pi into H into R square plus R square plus capital R into small R. ये होता है frustum का area, sorry volume. One upon three pi का value three point one four two, height इनकी अभी देखिए अपन ने कितनी आई फोर, इंटू कैपिटल आर था eight, eight square, small R five तो five square plus eight into five हो गया फोर्टी, इतना बना। अब यहाँ लिख दीजिए, अगर अपन डिवाइड करेंगे तो थ्री से डिवाइड अभी नहीं हो रहा है, तो one upon three into three point one four, और ये हो गया अपने पास एट सिक्सटीन वन कैरी किया, और ये four plus one five, five sixty eight into sixty four plus twenty five, sixty four plus forty हो गया one hundred and four plus twenty five one hundred and twenty nine. तो अब थ्री से डिवाइड करो तो फोर और थ्री फोर्टी थ्री। अब इनको मल्टीप्लाई कर लेंगे अपन तो कितना आएगा, देखो गड़बड़ कर दी ना अपन ने यहाँ, ये कहाँ से निकाल दिया, ये तो three point one four two था, तो इसको मल्टीप्लाई करना है अपने को, यहाँ सीधा ही लिख दो इसको एक बार, three point one four two into four. अब मल्टीप्लाई करके निकाल लेंगे आंसर। तो ये अपने पास आएगा five forty point four two four centimetre cube, ये इसका आंसर है।